हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Gharelu gulati के इस नए वीडियो में। मैं आज आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करना चाहती हूँ। मैं आज आपको बताऊँगी जो हमें घाव हो जाते हैं, उसके निशान आप कैसे ठीक कर सकते हैं। जो हमें चोट के निशान हो जाते हैं, उन्हें हमें कैसे ठीक करना है। जो हमारे, हमें चोट लग जाती है तो उनके घाव हमारे चेहरे या गर्दन पर कहीं भी होते हैं तो वो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। तो उन्हें आपको कैसे ठीक करना है और जो हमें घाव हो जाते हैं वो भी कैसे ठीक करना है तो मैं आपको बताऊँगी। तो पहले आप हमारा वीडियो लास्ट तक देखें ताकि आप इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकें। और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो पहले हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए, मैं आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए मैं आज आपको बताऊँगी अपने घाव को कैसे ठीक करना। तो उसके लिए हमें चाहिए, उसके लिए हमें चाहिए आयोडेक्स। आप विक्स विक्स का भी प्रयोग कर सकते हैं। हमें लेना आयोडेक्स, पॉन्ड्स पाउडर, पाउडर आप कौन सा भी यूज़ कर सकते हैं, और कपूर। देसी कपूर आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी और वैसे आपके घर पर भी होगी, क्योंकि कपूर पूजा पाठ में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है, तो ये तो आपके यहाँ होगी होगी। तो हमें करना क्या है, कपूर हमें लेनी है। कपूर आपको अच्छे से इसका पेस्ट बनाना है और आधा चम्मच आपको कपूर लेना। उसके बाद आपको लेना है आयोडेक्स। आयोडेक्स लीजिए आप आधी चम्मच और एक चम्मच पॉन्ड्स पाउडर। उसके बाद आपको लेनी है इसमें कोकोनट ऑयल। इन चारों को मिला के आप अच्छा सा पेस्ट बना लीजिए। और जहाँ भी आपको घाव के निशान है, पुराने से पुराना घाव का निशान आपका ये भर देगा, यानी और आपके जो निशान होते हैं वो भी बिल्कुल ठीक कर दे। और आपको लग गई होगी अभी भी, मतलब चोट ताज़ी हो तो आप इसका इस्तेमाल उसमें भी कर सकते हैं। तो जो आपकी चोट है वो आपको लगेगा एक ही दिन में आपकी चोट भरने लगेगी और आपको दर्द महसूस नहीं होगा। उसके बाद जो आपको निशान है, पुराना सा पुराना निशान ये बिल्कुल आपका ठीक कर देगा। तो आपको ये यूज़ करना है। तो थैंक यू. हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठा सके। Thank you very much.